जी तो चलिए शुरू करते हैं और इस वीडियो के अंदर हम बात करेंगे pair of linear equations in two variable class 10th का टॉपिक है। कुछ क्वेश्चंस, अच्छे सवाल, प्रैक्टिस मटेरियल, वीडियो को देखिए और प्रैक्टिस करते रहिए। चलिए शुरू करते हैं। तो फर्स्ट ऑफ ऑल ये सामने आपको प्लेटफॉर्म नजर आ रहा होगा, दिस द चैनल, इसको फर्स्ट ऑफ ऑल सब्सक्राइब कर लीजिए और सब्सक्राइब करेंगे तो उसके बाद आप इसके प्लेलिस्ट सेक्शन में जाइए, जिससे कि आपको बहुत सारा कंटेंट मिलेगा प्रैक्टिस करने के लिए, कॉन्सेप्ट बिल्ड करने के लिए। ठीक है जी, तो चलिए शुरू करते हैं। क्या है कहानी इस वीडियो की, तो काम की बात शुरू की जाए। आइए, तो कुछ कहानी ये है, कुछ क्वेश्चंस लेंगे, तो चलिए ये वाला क्वेश्चन उठा लेते हैं। क्या कहा जा रहा है ये लीजिए। तो क्वेश्चन कुछ ये है और ये रहा सवाल। इस क्वेश्चन को हम लेके चलेंगे और कॉन्सेप्ट बिल्ड करने की कोशिश करेंगे। टॉपिक आपका क्या है, pair of linear equations two variable, class 10th का, वंस अगेन। ठीक है, तो सामने स्क्रीन के ऊपर नजर आ रही होंगी दो इक्वेशंस हैं। पहली इक्वेशन ये रही, दूसरी इक्वेशन ये रही और इसका हमसे मांगा गया है सॉल्यूशन। तो किस तरीके से करेंगे चलिए देखते हैं। तो पहली इक्वेशन क्या बोली जा रही है, वन अपॉन टू एक्स है, सॉरी कुछ इस तरीके से है, one upon two x plus में one upon three y is equal to two है। तो अब इसमें नोट डाउन करने वाली बात क्या है उसे देख लीजिए। ये जो वेरिएबल आ रहा है, ये जो वेरिएबल है ये किसमें है, डिनोमिनेटर में है। तो इस तरीके के क्वेश्चंस के अंदर हमें लेट करके चलना पड़ता है। वो लेट है क्या, इसे आप कैसे ब्रेक करके लिख सकते हैं, इसे आप लिख सकते हैं one by two multiply one by x और इसे लिख सकते हैं one by three multiply one upon y और ये हो जाएगा टू। अब ये मैंने इस टर्म को इस फॉर्म में सिंप्लीफाई कर लिया, बात समझ गए। तो अब आप ध्यान दीजिए, यहाँ पे वन अपॉन एक्स है, यहाँ पे वन अपॉन वाई है। लेट कर लिया जाए one upon x is a and one upon y is b, बात समझ गए। तो ये क्वेश्चन किसमें कन्वर्ट हो जाएगी, one upon two a plus में one upon three b is equal to two. यहाँ पर ले लीजिए एलसीएम, तीन और दो छः, तो ये हो गया तीन ए और ये हो गया दो बी और ये हो गया दो। इसे और सॉल्व करते हैं तो you will get three a plus में टू बी और यहाँ पर क्रॉस मल्टीप्लाई छः दो बारह। तो ये इक्वेशन इसमें रिड्यूस हो गई है, बात समझ गए। इस तरीके से आपने इस इक्वेशन को कन्वर्ट कर लिया इसके अंदर। इज दिस क्लियर? ठीक है, अब देखिए दूसरी इक्वेशन क्या है, वो है वन अपॉन थ्री एक्स है प्लस में वन अपॉन टू वाई है और is equal to thirteen upon six दिया जा रहा है। इसे भी लेट कर लिया जाए इसके अकॉर्डिंग, तो ये बन जाएगी one upon three a plus one upon two b और ये हो जाएगा तेरह बटे छः। यहाँ पर एलसीएम सिक्स, तो ये टू ए हो गया और ये थ्री बी हो गया और ये थर्टीन अपॉन सिक्स हो गया, सिक्स से सिक्स कैंसिल, तो two A plus three B is equal to thirteen. ये आपकी दूसरी इक्वेशन आ गई, ये वाली। इज दिस क्लियर? ठीक है, अब देखते हैं आगे, आगे कैसे करना है। दो इक्वेशंस आपको मिल चुकी हैं, ठीक है। इस वाली इक्वेशन को उठाओ, इधर लगा दो, तीन A plus two B is equal to sixteen है। इक्वेटिंग द कॉफिशिएंट्स, अब देखिए वेरिएबल मेरा ए है, इसके कॉफिशिएंट इन दोनों को मैं इक्वेट करूंगा। तीन और दो का एलसीएम होता है छह, इससे इसे डिवाइड करो तो ये आ गया थ्री। इस वाली इक्वेशन को आप थ्री से मल्टीप्लाई और नीचे वाली इक्वेशन को टू से मल्टीप्लाई, ठीक है। ऐसे भी कर सकते हैं, अदरवाइज आप सीधा इस टू से यहाँ, इस थ्री से यहाँ पूरी इक्वेशन को मल्टीप्लाई कर दिया करिए। This is the short trick, ठीक है। करते हैं, तीन दो छः ए हो गया, तीन तीन नौ बी हो गया, तेरह तीन उनतालीस हो गया, तीन दो छः ए हो गया, दो दो चार बी हो गया और सोलह दो बत्तीस हो गया। सब्ट्रैक्ट करिए खटाक से, सेम साइन है, ये एलिमिनेट। यहाँ पर नौ और चार पाँच बी आ जाता है और यहाँ पर नौ में से दो गया तो सात, तो बी की वैल्यू आ गई आपकी सात बटा पाँच। इज दिस क्लियर? कहीं मिस्टेक तो नहीं है, देख लेते हैं एक बार। छः दो बारह, यहाँ पर मिस्टेक है, यहाँ पर सिक्स और टू ट्वेल्व होना चाहिए था, है ना। चलिए हटाते हैं इसको, थोड़ा सा मिस्टेक है, यहाँ पर आपको ट्वेल्व लेना था, ट्वेल्व, ठीक है। चलिए तो तीन दो छः ए हो गया, तीन तीन नौ बी हो गया, तेरह तीन उनतालीस हो गया, तीन दो छः ए हो गया, दो दो चार बी हो गया और बारह दो चौबीस, ठीक है। माइनस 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 सॉल्व कर दीजिए, ये एलिमिनेट हो गया, एलिमिनेट, ठीक है। एलिमिनेशन बाय इक्वेटिंग कॉफिशिएंट होता है, तो यहाँ कॉफिशिएंट्स इक्वेट किए, यहाँ पर आपने एलिमिनेट किया, नौ और चार ये पाँच बी आ गया और यहाँ पर नौ में से चार गया पाँच और ये पंद्रह आ गया, तो बी की वैल्यू आ गई आपकी पंद्रह बटे पाँच या हम कहें तीन, ठीक है। इसमें पुट कर दीजिए, इसमें पुट कर दीजिए तीन, तो यहाँ से ए की वैल्यू आ जाएगी three A plus two multiply three is equal to twelve, तो थ्री ए तीन दो छः, तो यहाँ छः रह गया, ए की वैल्यू आ गई दो। ए क्या था हमारा वन अपॉन एक्स था, है कि नहीं, और बी क्या था हमारा वन अपॉन वाई था, ठीक है। तो यहाँ से x की वैल्यू क्या आ जाएगी, x हो जाएगा हमारा वन अपॉन टू, और यहाँ से y की वैल्यू क्या आ जाएगी one upon three. This is your final solution. Clear? कोई दिक्कत नहीं। चैनल को सब्सक्राइब करो, बहुत बढ़िया आपको ट्रिक सिखाऊंगा फटाफट क्वेश्चन सॉल्व करने की, और स्पीड तो आप देख ही रहे हैं, इसी स्पीड से आप भी सॉल्व करेंगे विदाउट एनी मिस्टेक, ठीक है जी। चलिए नेक्स्ट, नेक्स्ट क्वेश्चन उठा लेते हैं, इसी टाइप का एक और सवाल देखते हैं। क्वेश्चंस की जितनी आप प्रैक्टिस करेंगे उतना बढ़िया आपका बेस मजबूत होगा, ठीक है, इस चीज को आप ध्यान रखेंगे। चलिए, तो क्वेश्चन है कुछ ये, ले लेते हैं ये वाला सवाल तुरंत प्रभाव से, ये लीजिए। तो ये आ गया आपका क्वेश्चन। अब इस क्वेश्चन को हम सॉल्व करेंगे, तो ये लीजिए क्वेश्चन आपकी स्क्रीन के ऊपर है, दिस इज द क्वेश्चन। इसको आपने सॉल्व करना है, दो इक्वेशंस हैं, ठीक है, दोनों ही इक्वेशंस को आप सॉल्व करेंगे और रिड्यूस भी करना है। जो ये प्रोसेस मैं बता रहा हूं इसे हम कहते हैं रिड्यूस करना, ठीक है, सिंपल इक्वेशन में, इसमें सिंपल इक्वेशन में, ठीक है। तो चलिए करते हैं इसको भी सॉल्व, कोई दिक्कत वाली बात है नहीं। चलिए ये लीजिए जी, क्या बोला जा रहा है, ये बोला गया 15 अपॉन यू है प्लस में 2 अपॉन वी है और ये 17 है, ठीक है। दूसरी इक्वेशन भी बोली जा रही है, ये क्या है, 1 upon u plus one upon v और ये छत्तीस बटे पाँच, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पर मैं लेट कर लूँ, 1 upon u is a and 1 upon v is b, ठीक है, बात समझ गए, बस इतना सा ध्यान रखना है। तो ये हो गया 15a प्लस में 2b is equal to seventeen और ये हो गया a plus b is equal to thirty six upon five. अभी ये सिंप्लीफाई नहीं हुई है, इसको आप क्या करेंगे 5 से मल्टीप्लाई, तो 5a प्लस फाइव बी हो गया और ये 36 हो गया, ये मामला आपका क्लियर है, ठीक है। इस इक्वेशन को उठाइए, इधर ले आइए, 5a प्लस में फाइव बी ले लीजिए और ये 36 है, ठीक है, माइनस कर दीजिए तो क्या हो गया, सॉरी अभी माइनस नहीं, अभी हमने कोफिशिएंट्स को इक्वेट नहीं किया इसलिए हम माइनस नहीं करेंगे। अब देखिए ए वेरिएबल है, ठीक है, यहाँ 5 है या 15 है, दोनों को इक्वेट करूं तो क्या करना है, इस वाले इक्वेशन को यहाँ मुझे 15 बना यहाँ पर, तो इसे 3 से मल्टीप्लाई कर दो, तो तीन पाँच पंद्रह ए हो गया, पाँच तीन पंद्रह बी हो गया और तीन छः अट्ठारह, तीन तीन नौ और एक दस हो गया और ये हो गया फिफ्टीन ए प्लस में टू बी और ये हो गया सत्रह, माइनस कर दीजिए तुरंत प्रभाव से, ये कैंसिल, ये हो गया तेरह बी और यहाँ आ गया आठ में से सात गया एक, दस में से एक गया नौ, ठीक है। तो बी की वैल्यू क्या आ गई, नाइन्टी वन अपॉन थर्टीन, कहने का मतलब सेवन। तो बी क्या है, सेवन है, कहीं भी लगा दीजिए, यहाँ लगा दीजिए, तो फिफ्टीन ए प्लस में सात दो चौदह हो गया और ये सत्रह हो गया, तो फिफ्टीन ए ये थ्री हो गया, ए की वैल्यू आ गई तीन बटे पंद्रह मतलब एक बटा पाँच। बात समझ गए। ए क्या था आपका, ए था आपका वन अपॉन फाइव और ये हो गया। और b की वैल्यू क्या आई? सेवन, तो ये हो गया आपका सेवन। यहाँ से आप u और v की वैल्यू तुरंत निकाल सकते हैं। U क्या हो जाएगा? U हो जाएगा फाइव और v क्या हो जाएगा? One by seven. I think बात समझ आ गई होगी, ठीक है। अच्छा क्वेश्चन है, कोई दिक्कत परेशानी आपको इसके अंदर होनी नहीं चाहिए। इज दिस क्लियर? ठीक है जी। तो इस तरीके से क्वेश्चंस को आप सॉल्व करेंगे। लेते हैं एक और बेहतरीन सा सवाल। चलिए, कहाँ है ये ला लीजिए, ठीक है। तो ये लीजिए, ये वाला क्वेश्चन उठा लेते हैं यहां से, ये लो जी। ये नजर आ रहा होगा स्क्रीन के ऊपर, ये क्वेश्चन है, इसको आप सॉल्व करेंगे, मेथड यही रखेंगे, ठीक है। तो किस तरीके से होगा चलिए देख लेते हैं। ये लो, क्वेश्चन के अंदर क्या बोला गया है, ये बोला गया थ्री अपॉन एक्स है, माइनस वन अपॉन वाई है, ये माइनस नाइन है। दूसरा इक्वेशन क्या है, टू अपॉन एक्स है प्लस में थ्री अपॉन वाई है और ये फाइव है। तो इसे भी रिड्यूस करेंगे, देख रहे हैं डिनोमिनेटर में है, तो वन अपॉन एक्स को आपने तुरंत ए और वन अपॉन वाई को तुरंत आपने बी ले लिया, ठीक। तो ये क्या बन गया, three a minus b is equal to minus nine, और ये क्या बन गया, टू ए प्लस में three b is equal to five, ठीक है। इसे फर्दर और कुछ नहीं करना है, बस कोफिशिएंट्स को इक्वेट करते हैं। इसे उठा के इधर लाओ, ये दो ए हो गया प्लस में थ्री बी हो गया इज इक्वल टू फाइव हो गया। यहाँ पर आप थ्री से मल्टीप्लाई, इसको आप टू से मल्टीप्लाई कर दीजिए, जिससे कि ये वाले कोफिशिएंट इक्वल हो जाए। इज दिस क्लियर? तो तीन दो छः ए है माइनस दो बी है इज इक्वल टू नौ दो माइनस अट्ठारह है, ठीक है। और यहाँ पर तीन दो छः ए है, तीन तीन नौ बी है और ये पाँच तीन पंद्रह हुआ, माइनस माइनस माइनस, ठीक है। बात समझ गए। तीनों के साइन हमने बदले, प्लस का माइनस बनाया, अगर माइनस होता तो प्लस बना देते। ये कैंसिल हो गया, नौ और दो ग्यारह बी हो गया और ये आ गया आपका पाँच आठ और पाँच तेरह और ये तैतीस, ठीक है जी। ये आ गया आपका यहाँ पर, ये माइनस साइन के साथ, तो बी की वैल्यू आ गई आपकी थ्री, ठीक है, ग्यारह तीन तैतीस। बी है आपका थ्री, यहाँ पे लगा दो, ठीक है। तो टू ए प्लस तीन तीन नौ इज पाँच, तो टू ए नौ उधर जाएगा तो माइनस चार, ए की वैल्यू क्या आ जाएगी माइनस दो। ए क्या था वन अपॉन एक्स था, बी क्या था वन अपॉन वाई था, तो वाई की वैल्यू यहां से देख लीजिए, वाई की वैल्यू क्या आई वन अपॉन थ्री आ गई, और यहां से एक्स की वैल्यू क्या आई, एक्स की value minus one upon two. इस तरीके से आपने क्वेश्चंस के साथ बढ़िया तरीके से प्रैक्टिस करनी है, ठीक है। चलिए, तो इस वीडियो में इतना ही। चैनल को सब्सक्राइब तुरंत करिए, जिससे कि न्यू वीडियोस का जो नोटिफिकेशन है वो तुरंत आप तक पहुंचे। Thank you.